पराई थाली का घी। तो चलिए इस कहानी शुरू करते हैं। गांव से बाहर निकलते ही सड़क के दोनों ओर दो मकान बने हुए थे। एक मकान बहुत बड़ा था और दूसरा बहुत छोटा। दोनों घरों में दो परिवार रहते थे, जिसमें छोटे बच्चे भी थे। बड़े घर में पीकू और छोटे घर में नीकू रहता था। दो परिवार अपने अपने काम में मस्त रहते थे। जब नीकू गलियों में खेला करता था तो पीकू अक्सर घर के ऊपर जाकर उसको देखा करता था। नीकू गलियों में दोस्तों के साथ कंचे खेलता, कभी टायर दौड़ाता तो कभी कुत्तों के साथ खेलते। पीकू का भी मन करता कि वह भी उनके साथ जाकर खेले और खूब मज़े करे, लेकिन उसकी मम्मी उसको जाने नहीं देती। जब कभी पीकू वहाँ जाने की जिद करता तो उसकी मम्मी बोलती कि तुम यहीं अपने घर में खेलो, तुम्हारे पास इतने खिलौने हैं जितने पूरे गांव में नहीं होंगे। लेकिन पीकू का मन तो बाहर उस गली में लगा हुआ था। दूसरी तरफ नीकू जब पीकू को देखता तो उसका मन उसके खिलौनों में लग जाता। पीकू अपनी साइकिल चलाता, कभी स्विमिंग टब में मस्ती करता तो कभी गन से सभी को वाटर फायर करता। ये सब देखकर नीकू का भी मन करता कि काश उसकी जगह मैं होता तो मेरे पास भी इतने सारे खिलौने होते। लेकिन क्या करे, दोनों की अपनी अपनी किस्मत। एक के पास खिलौने हैं लेकिन उसको अच्छे नहीं लग रहे, तो दूसरे के पास दोस्त और आज़ादी है लेकिन उसका मन खिलौनों में लगा हुआ है। कहानी की सीख, आपके पास जो कुछ भी है उसी में खुश रहो। पराई थाली का घी शक्कर आपको हमेशा मीठा ही लगेगा। अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद।